रायपुर की जीवनदायिनी कही जाने वाली खारून नदी का पानी जहरीला होता जा रहा है। नदी में प्रदूषण इस कदर बढ़ गया है कि पूरी नदी में सिर्फ झाग ही झाग दिखाई देता है। महादेवघाट में सस्पेंशन ब्रिज के पास पूरा पानी झाग से ढक गया है। नदी में बने अचानक झाग के बाद की स्थिति का जायजा लिया हमारे संवाददाता मोहन तिवारी ने।
ये झाग भरी नदी देखकर आपको यमुना की याद आ जाती होगी, लेकिन हम इस वक्त मौजूद हैं राजधानी रायपुर की जीवनदायिनी नदी खारून में। ये नदी वो नदी है जो पूरे रायपुर को पेयजल सप्लाई करती है, लेकिन इस नदी का प्रदूषण इस स्तर तक अब बढ़ गया है जैसा कि दिल्ली में हमें यमुना में देखने को मिला था। और यही वजह है कि इस पूरी नदी में अब झाग सा फैल गया है और ये पूरा दृश्य बताता है कि नदी अब प्रदूषित हो गई है। पिछले कुछ दिनों से लगातार इस तरीके से झाग इस नदी में बनता जा रहा है, जो ये बताने के लिए काफ़ी है कि इस नदी में प्रदूषण का स्तर किस हद तक बढ़ चुका है। ये पूरा झाग आ रहा है इस नदी में पांच बड़े नालों के ज़रिए। इन नालों से आने वाले प्रदूषित जल की वजह से अब ये नदी शुद्ध नहीं रही और ये इस पूरी नदी को झाग ने अपनी गिरफ्त में ले लिया है। हालांकि अब इसकी जांच की जा रही है कि अचानक इस तरीके का प्रदूषण क्यों बढ़ा और इसमें क्या ऐसे केमिकल तत्व हैं जिसकी वजह से ये झाग बन रहा है। जो प्राथमिक रूप से जानकारी सामने आई है उसमें बताया ये जा रहा है कि इस पानी में अमोनिया की मात्रा बढ़ गई है, जो कि तेलीय जल की वजह से ज़्यादा होता है। डिटर्जेंट और अमोनिया ऐसे झाग का कारण बनते हैं। तो फिलहाल इस पूरे प्रदूषण के कारण को जानने में प्रशासन लग गया है, लेकिन प्राथमिक रूप से जो नज़र आ रहा है उससे साफ है कि कहीं ना कहीं इस पूरे नदी को बचाने की जो मुहिम चल रही थी उसमें कोई कोताही बरती गई है और प्रदूषित जल लगातार इस नदी में बढ़ता जा रहा है, जिसकी वजह से ये हमें प्रदूषण देखने को मिल रहा है। तो चिंता की बात ये है कि इस नदी से पेयजल मिलता है रायपुर को और उस नदी का हाल ये बन गया है। ऐसे में जो लोग जिम्मेदार हैं उन्हें इस बात को देखने की ज़रूरत बनी हुई है जिससे कि इस नदी का प्रदूषण रोका जा सके और इस नदी को कम से कम यमुना की तरह गंदी होने से बचाया जा सके। कैमरामैन दीपक साहू के साथ मोहन तिवारी, Bansal News, Raipur.